कि एलो फ्रेंड्स वेलकम टू अंजनास किचन मैं आज आपको बताने चाहरे हूं रवाई जैसी पत्ता गोभी की यह पत्ता गोभी जो मैं बनाने जाए हो बंद गोभी यह बिल्कूल हल्वाई जैसी बनेगी हल्वाई की सब्जियां कितनी टेश्टी होती है वैसी मैं आप होकर अच्छी तरह से धोकर काट लिया है यह कि मैंने चील के नहीं उतारें क्योंकि नहीं आलू है इसके चील के काफी पतले होते हैं एक मिर्स मैंने लिए हैं हरी मिर्स से काट लिया है इस तरह से एक प्याज मैंने लिया है तरह से काटा हुआ है दो टमाटर मैंने लिए ह थोड़ी सी मैंने हरी मटर ली है और ये पत्तागोबी को इस तरह से मैंने काटा हुआ है और तेल लिया है हमने बनाने के लिए सब्जी वन टीश्पून साबुच जीरा लिया है दो तीन तेजपत्ते लिये हैं और ये नमक ये दो दाल चीजनी दो छोटी लाची एक बड़ी लाची तील साबुत लाल मिर्च ये लोग चार पांच मैंने लॉग चार पांच गोल मिर्च और वन टीश्पून जीरा वन टीश्पून धनिया मैंने लिया है इसे हम ड्राइड रोस्ट करेंगे तो आएए सब कre n's bуляр बनाते हैं यह किया सब्षाइब के सब्सक्राइब साथ सब्षाइब ओं चलेंगे बंसे सब्सक्राइब नहीं हमें हलका सामें रोष्ट करना है सिर्फ जब इसमें से खुस्भू आने लगे तब ज्यादा इसे में जलाना नहीं है कि इसे भी ऑन कर लेते हूं यह देखे एमने गैस ऑन कर लिए इस पर जब तक हमारा मसाला रोष्ट हो रहा है तब तक हम इसमें यह तेल डाल देते हैं अब तक यह भी गरम हो जाएगी यह हमारा मसाला रोष्ट हो चुका है इसे हम गैस बंद कर देते हैं और इसे हम मिक्सी में थंडी होने के बाद जब यह थंडी हो जाए उसे ड्राइ रोष्ट कर लिए यह मैंने गैस में कड़ाई में तेल डाल दी है अब हम इसमें डालेंगे तेल गरम हो जाए तक हम इसमें तेज पत्ते डाल देंगे जब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा तब तक हम इसे कर लेते हैं तेल हमारा गरम हो दिया है अब हम इसमें तेज पत्ता मैंने डाल दिया यह बंटी स्पून जो मैंने साब उच्जी रह लिया था इसे हम डाल देंगे इस तरह से लेखें अब हम इसमें अपनी हरी मीज को भी एक हरी मीज समने भी सबी डाल देंगे हल्का सब्सक्राइब इस तरह सब्सक्राइब बंड़ने लगे एक दो बार चला में रिखें के डाल इसे इसे नहीं पराइब अब्सक्ते लगे अब्सक्राइब करें प्याज को ज्यादा में नहीं भूनना है तस होड़ा सा प्याज इस दो बर हम इसे चला लेंगे हलकर बून जाए प्याज हो हुन है अहां अब इस बस हम ज़्यादा नहीं भूननेंगे प्याज को चलाकर अब इसमें अपना जो आलू मैंने लिया पर इसे आपकर देंगे अब साथ ही साथ इसे हैं इस लमक आधा लमक हम इसमें डाल देंगे और इसमें अपनी हल्डी है इसे भी डाल देंगे एक चीज में दपाना आपको भूल गई ठीक हैं इसमें में वन टीस्पुल अधरक लशूं का पेश डालूंगी यह थोड़ा सा भूल जाए अभी हम इसे कभ़ग कर देते हैं अलू जो हो अलुद भूल कि देखें अलू जो जो हएं देखेंगे अदरक लशूं का पेश्ट एक चमच और यह सारे ने जीरा पॉडर भेना पॉडर इसे एड़ करें और इसे अलका सा भूलेंगे जो यह लेखिए मैंने यह मसाले जो ड्राय रोस्ट किया थे इस तरह से हमने इस तरह से पीश लिया है साल्य अग्ष्णाजच के जो काऊ मिक्सर में डालेंगे एक जिसली काफी अची आथा तज ऐसा जो मतर है इसे ज्यादा मेख गूना अकिसी तरह साल्य ज्याची स सरय म्हें है अग जो लिस्ट बचा कर एक भी आल देटा है अब ये, तमातर, ये तमातर मैंने आपके अब दियो है, ये दोखें, मसाले से शिल्पू आने लगी है, ये भूल चोटा है, इसके हमें ज्यादा नहीं भूलना है, अब हम इसमें, अब हम इसमें लेगे पत्ता भूल मेलक आजे थे, फिर हम दान दाने, पैसर, अब हम इसमें, पानी आइड करेंगे, ज्यादा पानी आइड नहीं करना है, ये खुद भी पानी इसमें से निकलती है, अब हम आड़ा से पहले मीक्स कर लें, और जब ये पत्त वभी सिद जाएगा 10 मिनिट लाएंगे, ज्यादा नहीं लगते हैं, भी इसमें, अब हम इसमें, पहले हम हम इसमें मीक्स कर लें देखिये, कितनी खुटसूरत लग रही है, इतनी प्यारी लग रही है अब इतने हम थोड़ा सा आधा कप पानी आइट करें ज्यादा हमें नहीं आइट करना पानी बस अब हम इसे फिश से कवर करके दस मिन के लिए छोड़ देते हैं दस मेट के बाद हम देखते हैं यह हाफ कर जाएगा उसके बाद हम जो जो राए रोस मसाले हैं उससे हम लाग है देखिए कितनी फूबचूरत लग रही है कर देखिए फ्रेंट करके छोड़ देते हैं देखिए फ्रेंट यह देखिए हमारी सजी